तो दोस्तों ICC T20 World Cup 2024 के Super 8 में आज दो मैच खेले गए। आज का पहला मैच ऑस्ट्रेलिया बनाम बांग्लादेश के बीच खेला गया और इस मैच में बांग्लादेश को ऑस्ट्रेलिया ने 28 रन से हराकर Points Table में काफी बड़ी बढ़त बना लिया, जबकि बांग्लादेश को Points Table में बड़ा नुकसान हुआ है। तो वहीं आज का दूसरा मैच इंग्लैंड बनाम South Africa के बीच खेला गया और इस मैच में South Africa ने इंग्लैंड को हराकर सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के साथ साथ Points Table में पहले स्थान पर पहुंच गई है। तो ऐसे में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस स्थान पर है और यहां से अब सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को यहां से कितने मैच और जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रुप वन के Points Table की। तो ग्रुप वन के Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी कि चौथे स्थान पर है वो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान जो अब तक एक मैच खेले और उस मैच में हार का सामना करना पड़ा। अफगानिस्तान के पास टोटल जीरो पॉइंट है, वहीं net run rate minus two point three five zero जो कि काफी खराब। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो के दोनों मैच में अफगानिस्तान को जीत हासिल करनी होगी, साथ में नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। अफगानिस्तान अपना अगला मुकाबला 23 जून को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलने वाली है, जबकि Points Table में तीसरे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम बांग्लादेश। बांग्लादेश को आज के मैच में ऑस्ट्रेलिया ने हरा दिया। बांग्लादेश जो अब तक एक मैच खेले और उस मैच में हार का सामना करना पड़ा है। बांग्लादेश के पास total zero point net run rate minus one point eight two four. अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो मैचों में बांग्लादेश को जीत दर्ज करनी होगी, नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। बांग्लादेश अपना अगला मुकाबला इंडिया के खिलाफ खेलेगी, जबकि Points Table में दूसरे स्थान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने आज के मैच में बांग्लादेश को हरा दी। ऑस्ट्रेलिया जो अब तक एक मैच खेले और उस मैच में जीत हासिल की है। ऑस्ट्रेलिया के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate plus one point eight two four है जो कि काफी बेहतर है। अभी इस टीम को दो मैच और खेले और इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं ग्रुप वन के Points Table में सबसे पहले स्थान पर है इंडिया। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम इंडिया जो अब तक एक मैच खेली है और उस मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। इंडिया के पास जहां टोटल दो पॉइंट है तो इस टीम का जो net run rate plus two point three five zero जो कि काफी बेहतर है। इंडिया को अभी दो मैच और खेले और इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। इंडिया अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाले वो मुकाबला कल यानी 22 जून को बांग्लादेश के खिलाफ खेला जाएगा। वहीं अब बात करते हैं ग्रुप टू के Points Table की, तो ग्रुप टू के Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी कि चौथे स्थान पर है वो है वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज जो अब तक एक मैच खेली और उस मैच में हार का सामना करना पड़ा है। वेस्ट इंडीज के पास टोटल जीरो पॉइंट है, net run rate minus one point three four three है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो के दोनों मैच में जीत हासिल करने के साथ साथ वेस्ट इंडीज को अपना नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। वेस्ट इंडीज अपना अगला मुकाबला 22 जून को यूएसए के खिलाफ खेलने वाली है, जबकि Points Table में जो टीम तीसरे स्थान पर है वो है यूएसए। यूएसए जो अब तक एक मैच खेली है और उस मैच में हार का सामना करना पड़ा है। यूएसए के पास टोटल जीरो पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट जो है वेस्ट इंडीज से थोड़ा बेहतर है, माइनस जीरो पॉइंट नाइन जीरो जीरो है। अभी इस टीम को दो मैच और खेला और इन दो के दोनों मैच में यूएसए को जीत हासिल करने के साथ साथ थोड़ा नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। यूएसए अपना अगला मुकाबला 22 जून को वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेलेगी। ग्रुप टू के Points Table में दूसरे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम इंग्लैंड। इंग्लैंड को आज के मैच में South Africa ने हरा दी। इंग्लैंड जो अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में हार मिले, जबकि एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। इंग्लैंड के पास टोटल दो पॉइंट है, वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट प्लस में काफी बेहतरीन है। अब इस टीम को एक मैच और खेलना और उस मैच में इंग्लैंड को जीत हासिल करनी होगी सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। इंग्लैंड अपना अगला मुकाबला जो खेलने वाली है वो मुकाबला यूएसए के खिलाफ खेला जाएगा। वहीं ग्रुप टू के Points Table में सबसे पहले स्थान पर है आज का मैच जीतने वाली team South Africa. South Africa ने आज के मैच में इंग्लैंड को हराकर Points Table में पहले स्थान पर पहुंच गई। South Africa जो अब तक दो मैच खेले और दो के दोनों मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। South Africa के पास टोटल चार पॉइंट है, वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट प्लस में काफी बेहतर है और ये टीम ऑलमोस्ट सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर लिए। अभी इस टीम को एक मैच और एक खेलने हैं। सो ये रहा ICC T20 World Cup 2024 का नया Points Table, जो कि 45वें मैच इंग्लैंड बनाम South Africa के मैच के बाद का। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन कौन सी वो चार टीमें रहेंगी जो सेमीफाइनल वन और सेमीफाइनल टू में क्वालिफाई कर पाएंगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.